नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। मित्रों, आज हम जिन गुड़ औषधि के बारे में आपको बताने वाले हैं वो गुड़ औषधि ये है। मित्रों, इसे जखम भट्टी बोलते हैं और हर जगह अलग-अलग भाषा में इसे पुकारते हैं, जैसे कि इसे भृंगराज भी कहा जाता है, महाभृंगराज भी कहा जाता है। इसका जो पुष्प होता है वो पीले और सफ़ेद कलर का होता है। अपने शरीर की बीमारियों के लिए ये बहुत ज़्यादा बड़ी गुड़ औषधि है मित्रों। इसको समझ लो दोस्तों, इसे इस्तेमाल कैसे करना है। आपके बाल झड़ रहे हैं, टूट रहे हैं, या फिर कहीं सूजन है, पुरानी से पुरानी सूजन है, घुटनों बिच्छू या कांतर जैसे कीड़े काट लेते हैं आपको, उसका जहर उतारने के लिए ये रामबाण है। तो इसको यूज और इस्तेमाल कैसे करना है मित्रों, अगर आपके बाल झड़ रहे हैं, टूट रहे हैं, इसको जड़ से ही उखाड़ लें और उखाड़ने के बाद में इसको धो लें। धोने के बाद इसको किसी पत्थर के सिलबटने से कूटें और कूटने के बाद में इसका पेस्ट निकालें। पेस्ट निकालने के बाद किसी शीशी में इसको डाल के कड़ुआ तेल में मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद में तेल की तरह आप इसे लगाते रहें, शाम को लगाएं, सुबह साफ कर दें। ऐसे ही आप एक हफ्ता लगाएंगे तो आपको फ़ायदा मिलेगा। दूसरा काम इसका क्या है मित्रों, अगर आपके किसी भी प्रकार का फोड़ा फुंसी, कहीं भी कान में दर्द या कान में फुंसी निकल आई हो, तो इसका जो पत्ते का रस निकालें और वहीं डाल लें या लगा लें, तो आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसके कई सारे उपचार हैं। अगर आपके पेट में कीड़े पड़ गए हों तो उसके लिए इस्ताज दवा है। खाली पेट अगर सेवन करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मित्रों, अगर आप किसी को पीलिया हो गई हो तो ये बहुत उस्ताद दवा है उसके लिए। इस्तेमाल कैसे करना है वो आप सुन लें। आप इसके पत्ते लें और पत्ते लेने के बाद में इसको पीसें। पीसने के बाद आप 10 से 15 लगभग एम एल निकालें इसका और खाली पेट इसका सेवन करें, तो आपकी जो पीलिया है उसमें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। और, और भी इसके ज़्यादा बेनिफिट हैं, जैसे कि आपके किसी भी प्रकार pimple हो गए हैं, गालों पे चिकनावट ख़त्म हो चुकी है, दागी से बन रहे हैं, किसी भी प्रकार का दागी हो तो इसके जो पुष्प होते हैं वो लें और अपने गालों पर रगड़ें। ये जो पुष्प होता है उसे लें और गालों पर रगड़ें तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा, लाभ मिलेगा, सुंदर से आपके चीक होंगे। और, और भी बताएं इसके बारे में तो ये काफ़ी ज़्यादा मर्जों के लिए उस्ताद दवा है। इसे जख्म भट्टी भी कहा गया है। जख्म भट्टी इसीलिए कहा गया है कि ये जख्मों को बंद करती है, आपको फ़ायदा देती है। आपके किसी भी प्रकार के जख्म हो, जैसे कि आपका किसी से हाथ कट गया या किसी को कोई पार्ट कट गया है तो इसका इस्तेमाल करके आप उसको ठीक कर सकते हैं, इसका पेस्ट लगा के। और मित्रों, अगर आपके कहीं भी सूजन है घुटने में वगैरह, कहीं भी कहीं भी चोट लगी हो कहीं भी, तो आप इसके पत्ते लें और लेप बांधें इसका, तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा।
ये महाभृंगराज बहुत ही ज़्यादा दिव्य औषधि है मित्रों। ये हर जगह नहीं मिलती है, रोखड़ी जगह पर मिलती है। ये रोखड़ी दवा है और उसी तरह से ये काम करती है। आप अगर इस इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको नुकसान खैर कोई नहीं होगा, आप इसका कर सकते हैं। और ये इसका जो पेस्ट होता है वो खाने में अच्छा होता है, खैर ज़्यादा ख़राब नहीं होता, थोड़ा कड़वे टाइप का होता है, थोड़ा थोड़ा आप इसे खा सकते हैं, उतना होता है और किसी औषधि की तरह नहीं होता है। ये इसका अच्छा होता है सब। और अगर आप वीडियो को देख रहे हो तो वीडियो को लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे क्या होता है मित्रों, इससे हमें एक मोटिवेशन मिलता है और भी जोश जुनून मिलता है आपके लिए वीडियो बनाने के लिए। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें दोस्तों के पास और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर दोबारा मैं कह रहा हूँ, तब तक के लिए नमस्कार।